नमस्कार। ये लगभग एक बयालीस वर्षीय व्यक्ति का पाम है और इनका वैसे तो कोई मेरे से विशेष प्रश्न इन्होंने नहीं किया है। आने वाली घटना का और इत्तेफाक से इनको अभी साढ़े साती भी लगी है सत्रह जनवरी से, तो ये जानना चाहते हैं कि पीरियड इनका कैसे जाने वाला है और आगे कुछ विशेष घटनाओं का जानकारी ये चाहते हैं। तो ठीक है, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपके संतुष्टि के लिए जितनी जवाब चाहिए होंगे उतने पूरे देने का। तो एक सिरे से मैं अपना रीडिंग चालू करता हूँ। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें बुध की उंगली की, उससे भी पहले मैं बात करूँ आपके हाथ का जो डिज़ाइन है, तो देखिए ये लंबाई और चौड़ाई दोनों चीज़ आपके हाथ में रेक्टेंगल पाम है, लेकिन समथिंग स्क्वायरिश टच में है, ठीक है ना। जब भी ऐसा स्क्वायरिश टच में होता है तो ऐसे आदमी लोग को ज़िंदगी में सफलता तो ज़रूर मिलती है, मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि रेक्टेंगल भी है तो सफलता मिलेगी। सेल्स मार्केटिंग का भी समझ ऐसे लोगों को अच्छा होता है। और साथ में आ, ये आपका जब धनुषाकार स्ट्रक्चर बनता है तो ऐसे लोग अपने जीवन में जो भी निर्णय लेते हैं सोच समझ कर लेते हैं, ये भी आपके साथ में अच्छा दिखता है मेरे को। अब बात करता हूँ आपकी उंगलियों पे। देखो, उंगलियों पे बात करें तो ये उंगली आपकी लगभग पोर तक पहुँच गई है। अगर नहीं पहुँची है, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस है, तो आप इसका नाखून थोड़ा लंबा रख लेंगे ताकि ये जो पोर है ना, ये वाला पोर, वहाँ तक आपका लंबाई पहुँच जाए या उसको पार कर जाए। ये आप थोड़ा कर लीजिएगा अगर एकदम थोड़ा बहुत बच रहा होगा तो। वैसे तो मुझे लगता है कि लगभग पूरा बराबर टच में है, ठीक है। तो ये जब भी ऐसा हो तो ऐसे लोग, ऐसे लोगों को आ, बोली भाषा में अच्छे सॉफ्ट बोलते हैं, अपनी बोली प्रभावी होती है लोगों का। इन लोग कहना चाहिए कि अपनी बोली भाषा के कारण से काफ़ी अपना काम इन लोग, अपना मैनेजमेंट स्किल जो है वो अच्छा कर लेते हैं, ठीक है। वाणी अच्छी होती, कहने का मतलब। तो ऐसे लोगों का याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, चीज़ों को संभाल के रखना, डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, ये जो चीज़ें हैं इनमें इन लोग अच्छे देखे जाते हैं बुद्ध के प्रभाव के कारण से, ठीक है। और साथ में वाणी प्रभावी रहती है, लेकिन इनकी वाणी में देखो मैनेजमेंट स्किल होना एक अच्छा चीज़ है और एक वाणी की बात करूँ वो वो अलग चीज़ है। हालांकि ये थोड़ा सा कड़ा बोलते हैं, लेकिन फिर भी अपना काफ़ी अच्छा मैनेज ये कर लेते हैं, तो ये भी है इनके साथ में। दूसरा चीज़, ये थोड़ा टिल्ट है। अब जब भी ऐसा टिल्ट होना तो ऐसे लोग मनी माइंडेड होते हैं, पैसे कमाने की ललक ऐसे लोगों को ज़्यादा होती है, हमेशा पैसा कैसे कमाएं इसके तरफ इनका फोकस ज़्यादा रहता है। ये भी अच्छा चीज़ है। इसको थोड़ा सा आप आज के युग में बोल सकते हो, जब शनि के नीचे ऐसे रुके जाके ना, थोड़े स्वार्थी भी होते हैं ऐसे लोग अपना, और ये स्वार्थ अच्छा चीज़ है, मैं इसको गलत नहीं बोलता, ये अच्छा चीज़ है आज के समय में पैसे के दृष्टिकोण से। तो थोड़ा स्वार्थ का भी गुण ये देता है, लेकिन अपना काम इन लोग कैसे भी करके अपनी बोली भाषा मीठी वाली जैसी भी बोलनी है, एक डिप्लोमेटिक तरीका होता है अपने काम निकालने का, ऐसे लोगों का ये भी देखा जाता है, तो ये भी ठीक है।
अभी देखो इनका बात करते हैं, सूर्य की उंगली और गुरु की उंगली लगभग बराबर है। हल्का सा देखें तो 19-20 में ये जीत रहा है, लेकिन बराबर ही मानो उसको, है ना। ऐसा नहीं कि एक्सेसिव अलग से उभर के आ रहा है, ऐसा नहीं है। ऐसे लोग जो होते हैं तो ऐसे लोग थोड़ा तेज तर्रार होते हैं। ऐसे लोगों को जीवन में सफलता भी जल्दी मिलती है और डिपेंड करता है बाकी सिचुएशन पे। ये सफलता मिलती तो जल्दी है, लेकिन क्या वो सस्टेन करता है कि नहीं, ये डिपेंड करता है बाकी चीज़ों पे। तो मैं उस पर भी अभी नीचे आऊँगा तो बात करूँगा। इनको जो बहुत फास्ट भागने की कोशिश करते हैं और वो कभी-कभी जो है ना फास्ट भागने के चक्कर में गिरते भी हैं, ऐसा गुण आता है। लेकिन ये फिर भी आपका फास्ट निर्णय लेने की क्षमता को दिखाता है। ऐसे लोग बहुत त्वरित निर्णय लेने की कोशिश करते हैं, ज़्यादा देर तक किसी चीज़ को लेके सोचते नहीं बैठते हैं। ऐसे लोग निर्णय फास्ट लेते हैं। शनि की उंगली, शनि की उंगली आपकी सीधी है। शनि की उंगली जब सीधी होती है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, ज़्यादा घुमा फिरा के बात करना ऐसे लोगों को पसंद नहीं आता है। ऐसे लोगों को एक और चीज़, ऐसे लोग अकेला एकांत एकांत में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। ऐसे लोगों का अगर मैं बहुत अच्छा प्रिय स्थान मेरे को कोई ऐसा बोले तो ऐसे लोगों का मैं बोलता हूँ कि ऐसे लोग जनरली ज़्यादा अपने बेडरूम पे, यानी जहाँ ऐसे जगह जगह पे जहाँ पे अकेला फील करें अपने आप को, ठीक है। वो ज़्यादा अपने आप को घुल मिल के रहना ऐसे लोगों को उतना ज़्यादा पसंद नहीं आता है। थोड़ा सा एकांत प्रिय होते हैं इन लोग, जब भी अपना टाइम निपटाना होता है ऐसे लोग अकेला ज़्यादा पसंद करते हैं। दूसरा चीज़, ये आपका न्यायप्रियता को भी दिखाता है। ऐसे लोग बड़े न्यायप्रिय भी होते हैं, किसी के चाहे अब उसका दोस्त यार हो चाहे ना हो, ये अपने सामने किसी का न्याय होता नहीं देख पाते हैं। ये भी गुण इनके अंदर में आता है। ये न्यायप्रियता का प्रतीक है, एकांत प्रियता का प्रतीक है, स्ट्रेट फॉरवर्ड होने का भी ये प्रतीक है। तो ये अच्छा गुण है, इसमें कोई खराबी नहीं है। अब ऐसे लोग क्या है ना, ऐसे लोग बस इसके साथ प्रॉब्लम क्या आता है, ऐसे लोग छिपा नहीं पाते हैं अपने इमोशंस को, ज़्यादा बहुत ज़्यादा छिपा नहीं पाते, इनके चेहरे पे झलक जाता है, जो भी इनके मन में है ना वो चेहरे पे जल्दी झलकता है, बस ये थोड़ा सा रहता है। अंगूठा बहुत लंबा नहीं है, सामान्य किस्म का अंगूठा है, तो अंगूठे की लंबाई कमज़ोर है और हाँ, लेकिन अंगूठा बली है, नीचे से बली है, ऊपर भी बली है। जब ऐसा कंडीशन हो, अब इसमें क्या है, इसके लिए अंगूठे को ही देख के अगर बहुत कुछ बताया जा सकता है। अंगूठे पे अगर आप देखें तो ये दो बीच का जो पोर है इक्वल डिस्टेंस पे है। जब कभी भी ऐसे इक्वल डिस्टेंस पे आए और अंगूठा ऊपर से चौड़ा होता हुआ दिखाई दे और बली है, बली है अंगूठे का, तो बली का पहले बता दूँ, इसी लोगों की बार्गेनिंग पावर अच्छी होती है, अपने हितों की रक्षा इन लोग कर लेते हैं, ठीक है, ये सारा चीज़ अच्छा है। फिजिकली ये आपको अगर बात करें तो अब मंगल को भी मिला दो तो ये फिजिकली स्ट्रांग होते हैं, इम्यूनिटी पावर अच्छा होता है और शरीर से बली होते हैं ऐसे लोग। सेक्सुअल एबिलिटी भी इनकी अच्छी खासी देखी जा सकती है, ऐसा ये कहा जाता है, ठीक है। अभी मैं पूरा पाम पे आऊँगा तो इस शब्द को फिर और भी छेड़ूंगा।
दूसरा चीज़ आप देखोगे इसमें जो मैंने क्या सेक्सुअल एबिलिटी के बारे में कहा है, इस पे मैं आऊँगा, इस पे थोड़ा सा इस पे इश्यूज है, ठीक है, वो मैं बाद में बात करूँगा। बाकी चीज़ें अच्छी है, इसमें इस टाइप का प्रॉब्लम होगा कि इससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम भी इनको आ सकता है। एबिलिटी में कमी नहीं रही, लेकिन इसके रिलेटेड इनको सेक्सुअल डिजीज़ होने के भी चांसेस हैं, ठीक है। तो ये पार्ट में मैं जब इधर आऊँगा तो उसको डील करेंगे। बाकी चीज़ें देखो, ये और ये बहुत अच्छा है। जब ऐसा बराबर होता है ना तो ऐसे आदमी लोगों को कम उम्र में ही अपनी, ऐसे लोगों को कम उम्र में जवाबदारी उठाने का नौबत आता है। अब वो नौबत भले कितना अच्छा परिवार का हो या बुरा परिवार का हो, समझ गए। ऐसे लोगों के साथ होता क्या है कि ये अकेला बंदा जो है कोल्हू का बैल बनता है, ये अकेला बंदा आगे फ्रंट पे आना पड़ता है इसको, और अपनी जवाबदारियों को, पारिवारिक जवाबदारियों को उठाना ही पड़ता है। तो ये, और लेकिन एक अच्छा पार्ट क्या है, ये पारिवारिक जवाबदारियों को उठाता है, इसीलिए इसको परिवार में सपोर्ट, इज्जत भी मिलता है। और बस जैसे पैतृक प्रॉपर्टी हो गई या फिर ऐसा कुछ हो गया जिसमें कि पैतृक समय से धन मिलने की संभावना है, वो भी ऐसे लोगों की बढ़ती है, ऐसा देखा जाता है। लेकिन ये जवाबदारी को आपको दिखाता है। और अगर उस थोड़ी देर के लिए इस शब्दों को हटा दें हम, तो ये बताता है आपकी प्लानिंग एग्जीक्यूशन का। तो आप बहुत अच्छे प्लानर हैं और उससे अच्छे एग्जीक्यूट करने वाले हैं। तो आप प्लानिंग बहुत अच्छा करते हैं, पहले ही मैंने कहा है ये ऐसे लोग बहुत सोच समझ कर काम करते हैं, तो प्लानिंग बहुत तगड़ी करते हैं, उस प्लानिंग को बहुत ज़्यादा देर तक सोचते नहीं हैं। आपके फास्ट निर्णय लेने के कारण जैसे प्लानिंग आपको सूटेबल लगा तुरंत इम्प्लीमेंटेशन की तरफ दौड़ते हैं। उसको लेके बैठने वाला काम इन लोग नहीं कर पाते। इन लोग फटाफट नए नए आइडिया जनरेट करते हैं। और हाँ, ऐसे लोग बहुत अच्छे एडवाइज़र होते हैं, बहुत अच्छा एडवाइज़र होते हैं इन लोग। इन लोग प्लानिंग बहुत तगड़ा बनाते हैं और उसके बाद एग्जीक्यूट करने की तरफ दौड़ते हैं। तो ऐसे लोग दूसरे को भी सजेस्ट करते रहते हैं, बहुत सारे आइडिया इनके दिमाग में आते रहते हैं, जो अपने मित्रों के बीच में ये इस टाइप की बातें ज़्यादा करते हैं। मनी माइंडेड है ना, तो इससे रिलेटेड आइडियाज़ इन लोग देते ही रहते हैं। फिर फ्री का ज्ञान बांटने वाला काम जो होता है ना, उस टाइप की हरकत, ठीक है। लेकिन अच्छा ज्ञान देते हैं, बुरा नहीं देते। अब देखो, अब मैं इनके पर्वतों पे बात करूँगा। तो उंगलियों पे तो वैसे इनका उंगली एकदम फाइन है, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप देखोगे तो यहाँ एक प्रॉब्लम दिखता है, एक कट यहाँ लगता हुआ दिखता है। तो ये जब ऐसा कट लगता है तो ये आदमी को बच्चे, भैया क्या है ना, संतान से कष्ट को दिखाता है। अब एक संतान से कष्ट चाहे कुछ भी कारण से हो सकता है, इस कारण को बोल पाना कठिन है, लेकिन ये आपको संतान से असंतोष को दिखाता है, किसी भी कारण से असंतोष हो, चाहे होने में कष्ट, ठीक है, अगर हो गया तो कुछ उसके कारण से पालने में कष्ट आए उसको, या पालने में नहीं तो वो खुद कष्ट देने लग जाए, ऐसा कुछ भी संतान से रिलेटेड कष्ट को ये दिखाता है। तो आपको संतान से आपको कष्ट आएगा। और अगर हम आगे बात करते हैं आपको, वैसे गुरु का पर्वत आपका अच्छा है, गुरु का पर्वत अच्छा होने के कारण से काफ़ी इन चीज़ों में कमी आएगी, लेकिन जो ये ज़रूर आएगा, ये खटास है, समझ समझो कि वो आना ही आना है, ठीक है। अब ऐसी उंगलियों पर अगर मैं बात करते जा रहा था तो ये भी बात करते हुए निकलते हैं। देखो ये ऐसे डगमगा के जब चलती है लहर के, मतलब लगता है कि ज्वाइंट पे बल नहीं है, अप डाउन होने लगता है ज्वाइंट। ऐसे लोगों को, अब ये चूँकि मान सम्मान की उंगली है, तो ऐसे लोगों को मान सम्मान कमाने में, यानी कि जीवन में स्टेबल पोजीशन पे पहुँचने में बहुत संघर्ष करना पड़ता है। काफ़ी संघर्ष को आदमी के जीवन को ये दिखाता है, संघर्षफुल जीवन को ये दिखाता है। जब कभी ऐसा आदमी को देखने मिलेगा, मान सम्मान पाने में थोड़ी सी दिक्कत होती है ऐसे लोगों को, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा बैक लेके चलता हूँ। इनका दूसरा इन्होंने एक पिक्चर भेजा है, वो काफ़ी क्लियर है। इस पिक्चर पे हम बात करते हैं, ठीक है। इस पिक्चर पे बात करने से सारे पर्वत इनके दिखाई दे रहे हैं क्लियर कट। अब ये देखो, ये ये बहुत अच्छी कंडीशन में बुध की रेखा इनकी दिखाई दे रही है और काफ़ी गाढ़ी है, दूर से ही दिखाई दे रही, काफ़ी गाढ़ी है। जब इस टाइप की बुध की रेखा और लंबाई भी प्रॉपर तरीके से है तो ये बताता है आपके बिजनेस सेंस को, जैसे मैंने पहले ही बोला है। सेकंड चीज़, ये आपका व्यापार में सफलता को भी दिखाता है, तो आप ये अच्छा, आप व्यापार में अच्छा करेंगे। ये आपकी धन की दृष्टि को भी बताता है और आपके फिजिकल अपीयरेंस को भी बताता है। आप दिखने में भी अच्छे चार्मिंग होते हैं ऐसे लोग। साथ में ये आपकी धन की स्थिति, यानी कि बुढ़ापे के तरफ में भी बात कर रहा हूँ, वहाँ पे भी आपकी धन की स्थिति ठीक ठाक रहेगी। अच्छा है, व्यापार के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा है। अब बात करते हैं सूर्य की उंगली की। देखो, अगर सूर्य की पर्वत पे मैं जाके देखता हूँ तो सूर्य के पर्वत पे ये रेखा आके एक काट मारी है, ये आपकी ऐसी रही, ठीक है। तो सूर्य पे एक क्रॉस बनता हुआ दिखता है। जब कभी ऐसा सूर्य पे क्रॉस बनता है, ये अच्छा नहीं है, ये आदमी को जीवन में संघर्ष कराता है। और साथ में संघर्ष एक शब्द अगर इसके लिए मैं बोलूँ तो सही नहीं है एक्चुअल में। इसमें तीन चार पॉइंट है, उस तीन चार पॉइंट मैं बता रहा हूँ, उसमें से एक हो सकता है एक आध दो पॉइंट आपको फलीभूत हो, या हो सकता है सारे फलीभूत हो, है ना। तो ऐसे ही रहेगा। आप सूर्य की रेखा में इसको बताने से पहले देखो, एक रेखा ये आई, दूसरी ये आई, तीसरी इधर से आ रही है। इस टाइप के जब टूट कर आगे बढ़े तो ये जीवन में ना एक बदलाव को या अनस्टेबिलिटी को दिखाता है। ऐसे लोग बार बार व्यवसाय चेंज करना, ठीक है, या व्यवसाय एक ही है तो उसमें बार बार कुछ पर परिवर्तन करते रहना, या फिर उसमें ये परिवर्तन इनके लिए अगर एक ही व्यवसाय है उसमें परिवर्तन करते हैं तो नुकसान खाते हैं, ठीक है, उसमें अनस्टेबिलिटी को, अनसिक्योरिटी को दिखाता है। आप अगर ये चेंज करते हैं तो उसके उस समय फिर ये अच्छा कहला जाएगा।
लेकिन परेशानी तो ज़रूर आएगी, बार बार चेंज करने से परेशानियाँ आती हैं, तो वो परेशानी को भी दिखाता है। इसीलिए मैंने कहा स्ट्रगल कराएगा, उसको स्टेबल करने में स्ट्रगल करेगा, फिर बदला, फिर स्टेबल करने में स्ट्रगल किया, फिर एक तो जाके स्टेबल कर पाया, ऐसा। तो ये थोड़ा सा परिवर्तन को दिखाता है और स्ट्रगल को भी दिखाता है, टूटना उसका बार बार अनस्टेबिलिटी दिखाता है। हालांकि आप सक्सेसफुल करेंगे क्योंकि भाग्य रेखा से आपकी सूर्य रेखा निकल के आ रही है, बहुत अच्छा योग है जब भी कभी ऐसा देखने को मिलता है। और आपकी बुद्धि रेखा भी आपकी लगभग भाग्य रेखा से आ रही है, तो जब ये इतना सुंदर योग है इंसान के पास में तो कमाएगा डेफिनेटली, बहुत अच्छा करता है। पैसे की दृष्टिकोण से आपका हाथ बहुत अच्छा है, मैं कहीं नहीं बोलूँगा कि आप जीवन में पैसा नहीं कमाओगे। हाँ, आपके जीवन में ये ज़रूर रहेगा, एक लाइन की बात में, आपके जीवन में आपकी देखो माइंड लाइन ऐसी आई, फिर ऐसी आई, ये चली, फिर ऐसी चली, फिर ऐसी चली, इस टाइप की माइंड लाइन होती है ना, इंसान बार बार गिर के उठता है, ये इस टाइप का संयोग बनाने लगता है। मतलब अगर ये मैं फिर भी अगर आपके हाथ को देखते हुए ऐसा अनुमान लगा के बोलता हूँ तो आपका धन का दृष्टिकोण से आपका हाथ बहुत अच्छा रहेगा। मैं कहीं पे ऐसा नहीं बोलूँगा कि आपके धन की स्थिति खराब रहेगी, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, लेकिन बहुत अच्छी भी नहीं रहेगी, एक फिर भी ठीक ठाक कंडीशन में आप रहोगे। बहुत बड़ा आप अगर मुझसे पूछना चाहते हो तो वो ऐसा नहीं रहेगा। हाँ, अगर आपका बहुत बड़ा भी होता है, जिस हिसाब से आपके योग हैं, आप ये समझ लेना, मैं यहाँ आऊँगा तो बताता हूँ, पहले सूर्य पे बात करता हूँ। जब सूर्य पे ऐसा क्रॉस लगे ना तो ऐसे लोगों को बचपन में पिता का साया जल्दी छिन जाता है, या पिता अगर जिंदा भी है तो पिता के कारण से कष्ट उठाना पड़ता है। कुछ भी ऐसा कारण हो, पिता के कारण से इन लोग को जीवन में कष्ट झेलना पड़ता है। सेकेंड चीज़, अगर पिता जीवित या तो फिर बचपन में पिता का साया जल्दी छिन जाता है, पहला चीज़। दूसरा चीज़, ऐसे लोग किसी के लिए कितना भी कुछ भी कर लें, इनको कभी भी नाम नहीं मिलता। ये अपने भाइयों के लिए कितनों करें, जैसे मैंने कहा ना, ये बचपन में ही बोझ उठाए होंगे मान लो, ठीक है, लेकिन ये जिसके लिए भी किए होंगे, ये जिसके लिए अपना जीवन खपाए होंगे, वो कभी भी इसको नाम नहीं लेगा। वही बोलेगा कि आपने मेरे लिए किया क्या है, खाली इतना कर ले कर लिए तो आप मेरा बाप बनने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसी जो बातें हैं ना, ऐसे लोगों को सुनने को जीवन में ज़रूर मिलती हैं। ये भी ऐसे लोगों के साथ में होता है। तीसरा, ऐसे लोगों के पीठ पीछे बात करने वाले बहुत होते हैं, ठीक है। आप पीठ पीछे बात करने वाले बहुत होते हैं, इसका मतलब ऐसा ही है। इस टाइप का जो क्रॉस है ना, जनरली I A S I P S लोग के हाथ में भी रहता है। अब उनके साथ में देखो, वो कुछ भी फैसला ले रहे हैं, कुछ निर्णय ले रहे हैं, तो उसमें किसी को पसंद आएगा, किसी को नहीं आएगा, है ना। तो जो नहीं आएगा वो पीठ पीछे बात करेगा, आके सामने में तो बोलने की हिम्मत होती नहीं है। तो बस यही समझो आपके साथ भी है, आप जो भी निर्णय लेंगे ना, आपके पीठ पीछे ही बात करेंगे, आपको दूसरे के मुंह से सुनने को मिल सकता है, लेकिन उनकी हिम्मत आपके पास में सामने आके बोलने की नहीं होगी। तो ये अच्छा बात भी है, आप उसको पॉजिटिव सेंस में भी ले सकते हो, आप नेगेटिव सेंस भी ले सकते हो। अगर मान लो आप सुन सुन के परेशान होने वाले व्यक्ति हो मान लो, तब तो फिर तो बहुत दिक्कत हो जाएगी आपको।
तो आप नेगेटिव पॉजिटिव मतलब कहीं भी अपनी बुराई अगर सुन रहे हैं ना तो उसको आप मत लीजिए दिमाग के अंदर में और इसको चुपचाप से चलने दीजिए। आप मान के चलिए, स्वीकार कर लीजिए कि आपको दूसरे की बातें सुनने को ही मिलने वाली है आगे जाके भी, ठीक है। आप कितना भी कर लो किसी के लिए, आपको वही सुनाने वाला है, ये मान के चल लेना आप। वो किसी से उम्मीद मत पालो बस, ठीक है। और आपके साथ में एक गजब की स्थिति ऐसी आ रही है ना, आपका कनेक्शन मुझे कहीं ना कहीं शुक्र से दिखता है, ठीक है, आपके हाथ में। और मैं ये भी बोलूँगा कि आप जीवन में बहुत सक्सेस करते, आपने अगर सक्सेस नहीं किया, आपके मेहनत का आपको फल कम मिला, उसका कारण है ना बहुत, आपको शायद अच्छा ना लगे, लेकिन मुझे जो रीड हुआ है मैं उस हिसाब से बता रहा हूँ। हो सकता है मैं गलत हूँ और गलत हूँ क्षमा चाहता हूँ। मुझे ऐसा लगता है आपके ससुराल वाले, ठीक है, या फिर आपकी पत्नी, क्योंकि शुक्र ससुराल या पत्नी दोनों को तरफ जाके देखते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है आप विवाह के बाद में धन तो कमा लिए, लेकिन सुख और संतोष नहीं कमा पाए। आपकी पत्नी से आपको बड़ा भारी असंतोष हो होगा। यानी ये मैं बोलूँगा कि पैसे उसके आने के बाद से आपके जीवन में पैसे आपको बराबर आए, धन लेके ज़रूर आई वो, लेकिन आपके जीवन में सुख नहीं आया उनके कारण से, चाहे जो भी कारण होगा, ठीक है। ये ऐसा मुझे आपके हाथ में दिखता है। सेकंड चीज़, ससुराल से भी आपको कष्ट दिखता है। ससुराल से एक ना एक बार जीवन में आपको डिसरिस्पेक्ट यानी बदनामी होने या फिर बदनाम करने या फिर इस टाइप की गाली गलौज टाइप की कुछ भी घटना ऐसी हो सकती है, ऐसा मुझे दिखता है, ठीक है। तो बस यही कारण से अगर मैं बोलूँ, आपका पारिवारिक जीवन को लेके अगर मैं बात करूँ, ये अगर डिस्टर्बेंस आपको नहीं होता ना तो आप बहुत ज़्यादा सक्सेस करते, और ये आपको बहुत बार डिस्टर्ब किया है, एक बार नहीं, और कंटिन्यू कर भी रहा है अभी भी, भी। तो ये थोड़ा सा इशू है आपके हाथ में। बाकी आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, ऐसे लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं, ओवर इमोशनल होते हैं। और क्या होता है, जब कभी भी ये दोनों रेखाओं के बीच में गैप होता है, और ये गैप होना चाहिए ना, एक प्रॉपर तरीके से गैप होना चाहिए। जब ये गैप कम ज़्यादा होने लगता है ना तो आदमी उस समय पे, अब जैसे यहाँ पे देखो, ये दिमाग जाके पास चला गया दिल के, ये दिल है, ये दिमाग है, ठीक है, ये दिल तो ये दिमाग, ऐसा पकड़ चलो। जब ये दोनों के बीच में गैप कम हो जाता है ना तो असमंजस की स्थिति आती है, जिसके कारण से आदमी दिमाग से ना सोच के दिल से सोचने लगता है और फिर वहीं पे गलती करता है। तो ये आपका जो पीरियड रहा होगा, खास करके बत्तीस से लेके पैंतीस के बीच का पीरियड, इस समय आप बहुत ज़्यादा ओवर इमोशनल होने के कारण से, दिल से फैसला लेने के कारण से बुद्धि का नाश किए और फिर आपसे गलत कुछ हरकत हो गया होगा और उसके कारण से आपको बहुत परेशानी आई होगी। और ये लगभग एज रहा होगा ना बत्तीस के आसपास का, बत्तीस तैंतीस के आसपास का एज, ये ऐसी घटना को बताती है, ठीक है। तो वही अब मैं बार बार देख रहा हूँ, आपकी माइंड लाइन ऐसे आ रही है, ऐसे आ रही है, फिर यहाँ से भी ऐसे आ रही है, तो ये बार बार जो है ना अपनी स्थिति बदल रही है। ऐसे लोग थोड़े से और ऊपर से इमोशनल, तो आप इमोशनल मत होइए, ठीक है। आप हो सकता है, मैं समझता हूँ आपका स्थिति ऐसा है कि आपको खोना पड़ता है, ठीक है, ऊपर से ये ऐसा जो पारिवारिक जवाबदारी वाली बात, ठीक है। दूसरा चीज़ आपका पत्नी के साइड से असंतोष का जो माहौल जन जनरेट हो रहा है, ऊपर से संतान की रेखा भी टूट टूट के लहर के चल रही है, हैं? तो ये सारी चीज़ें जो है ना आपको पारिवारिक रूप से अनबैलेंस करती है। हो सकता है इसके कारण से आप जो फोकस होना चाहिए वो नहीं हो पाए हो, और इसीलिए उस लेवल की आपको सफलता, जिस लेवल का आपका हाथ है वो नहीं मिल पाया, और या फिर उसको आप डिज़र्व नहीं कर पाए, ऐसा है। अब मैं सूर्य का मैंने बताया आपको, लेकिन देखो इसमें एक अच्छा चीज़ ये है सूर्य में आपका, आपको जीवन में मान सम्मान यश बाहरी लोगों से, यानी कि जीवन में जो बाहरी लोग हैं ना, समाज की बात है, उसमें आपको मान सम्मान यश जरूर मिलेगा। एक यश यहाँ पे यश लाइन बनी हुई है क्लियर, तो मान सम्मान आपको भरपूर मिलेगा। जो भी आप काम करते होंगे उस काम में आप एक नामी व्यक्ति, मतलब मान सम्मान समाज में आपको ज़रूर मिलेगा। ये ऐसा लोग आपको सम्मान की दृष्टि से देखेंगे। यस साइन आपके में बढ़िया प्रॉपर तरीके से है, ये आपको ज़रूर मिलेगा। दूसरा चीज़, ऐसे लोग यस साइन जिसका बनता है ना, और नीचे में आपको ट्रायंगल भी बन रहा है, ऊपर में यस साइन नीचे में ट्रायंगल, तो इस टाइप की फॉर्मेशन जब रहे किसी के में, ऐसे लोगों को जीवन में मान सम्मान तो साथ में मिलता ही है। सेकेंड चीज़, कहीं ना कहीं से कभी ना कभी ऐसे लोग गवर्नमेंट से जुड़ के धन कमाते हैं। अब ऐसा साइन बना हुआ है आपके में, ठीक है। ऐसा साइन जब भी रहता है ना, तो ऐसे लोग यानी कि सरकारी नौकरी करते हैं, या फिर सरकारी तंत्र से किसी भी तरीके से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ऐसे लोग जुड़ के लाभ कमाते हैं। जैसे कि मान लो आप कॉन्ट्रैक्टर हैं सपोज, तो आप गवर्नमेंट सेक्टर में जाके कॉन्ट्रैक्ट लिए, वहाँ से आपको अर्निंग हुआ, ऐसा यानी कि कहीं ना कहीं से गवर्नमेंट टेंडर को लेना या गवर्नमेंट से कहीं ना कहीं से लिंक भिड़ा के कुछ भी तरीका हो सकता है। अब कोई जैसे एजेंट ही है, कुछ गवर्नमेंट एजेंट है, वहाँ पे वो कमा रहा है, ऐसा बोल नहीं सकती कि क्या है, है ना। ये ये है गवर्नमेंट तंत्र से ऐसे लोग जुड़ाव रहता है और उससे धन कमाते हैं, ठीक है। आप देखो, अब यहाँ पे आप देखोगे अगर बुध की उंगली और सूर्य की उंगली के बीच में ये जो पर्वत है ना आपका, वो खिसक के यहाँ पे आ गया है। जब पर्वत का खिसक के यहाँ पे उभार आने लगता है तो ऐसे लोगों का होता क्या है, ऐसे लोगों को आप देखोगे तो आ, ऐसे लोग अपने किसी भी काम का, जैसे मान लो कुछ काम किए इन्होंने, तो उस काम का इनको नाम चाहिए। ऐसे लोग अपना प्रशंसा सुनना पसंद करते हैं। ये इनके साथ में एक बेड, दूसरे के आँख में अपने आप को देखना पसंद करते हैं, सीधा बात। तुरंत रिफ्लेक्शन चाहते हैं कि ये अच्छा है तो अच्छा है, लोग इसको अच्छा बोले, हैं कुछ ये किया तो मैं फिर मेरे को रिफ्लेक्शन सुनना है, ऐसा ये अपनी प्रशंसा सुनना ऐसे लोगों को पसंद होता है। दूसरा चीज़ आप देखोगे सूर्य का पर्वत भी खिसक के शनि के पास चला गया। जब कभी ऐसी स्थिति आती है तो ऐसे समय में इंसान को, अब ये इंसान को बैटरी बनाता है, बैटरी बनाता है मतलब ऐसा इंसान कभी भी सुबह उठने में बहुत ज़्यादा दिक्कत ऐसे लोगों को होती है।
आ, ये आलसी बनाता है आदमी को। आलसी मतलब ऐसा नहीं बोलूँगा कि आप आलसी हो, बस ये है कि आपको सुबह उठने में तकलीफ होगा, ठीक है। जैसे जैसे सूरज की रोशनी बढ़ेगी वैसे वैसे आपके शरीर में चार्जिंग होने लगेगा बैटरी के जैसे, बस यही है। तो सूरज की रोशनी के बाद से आपका शरीर एनर्जेटिक होता है, लेकिन आपको मॉर्निंग में सुबह कोई काम बोले वो आपसे नहीं हो पाएगा, ऐसे लोगों के साथ में ये होता है, ठीक है। तो ये उसका असर ये हुआ। अब आप देखोगे यहाँ पे एक, यहाँ पे ऐसी रेखा बन रही छोटी सी, ये जो रेखा है ये आपको बताती है, इसको बोलते हैं विद्या रेखा। जब कभी भी ऐसी रेखा मिलती छोटी सी विद्या रेखा, ये जो भी फील्ड में इंसान काम करता है उस फील्ड का इसको बहुत अच्छा नॉलेज होता है, ठीक है। और लोग इनसे पूछ पूछ कर काम भी करते हैं, इतना इनको नॉलेज के लिए भी लोग देखते हैं कि इनको अच्छा नॉलेज है, ऐसा मतलब नॉलेज के मैटर पे रिस्पेक्ट मिलता है लोगों से। मैंने पहले ही कहा ये बहुत अच्छे एडवाइज़र है, है ना। तो इनका ज्ञान तो अच्छा है अपने फील्ड को लेके। दूसरा चीज़ आप देखोगे शनि पे अगर देखें तो शनि पे आपकी धन की रेखा यहाँ गई, ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ के गड्ढे पे जा रही है। तो आपको क्या करना चाहिए, अभी खैर साढ़े साती का भी पीरियड है, ये इंडिकेशन बारीक रेखा से बना है, ठीक है, तो घुस रही है। तो साढ़े साती में आपको विशेष रूप से सावधान रहना पड़ेगा। हो सकता है आपको अभी आगामी समय में खर्च की स्थिति बनेगी। ये धन की रेखा गड्ढे पे गिरना साढ़े साती का प्रतीक होता है, साढ़े साती का दुष्प्रभाव का प्रतीक होता है। तो हो सकता है अभी आने वाले समय में आपको काफ़ी परेशानियां झेलनी पड़ेंगी धन की स्थिति को लेके। तो नया कुछ शुरुआत करने की ना सोचें, जो चल रहा है उस पर ही अडिग रहें और साथ में किसी पार्टनरशिप से भी आपको बच के रहना पड़ेगा। किसी पार्टनरशिप से भी आप मत अपनाइए अभी, और पार्टनरशिप में चल रहे हैं अगर तो पार्टनरशिप में अपना कागज़ पत्थर बहुत ओके करके चलिएगा। किसी पे विश्वास करके इमोशनली अटैच होके बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है। पूरा दिलो दिमाग शांत करके सब चीज़ में सोच समझ के प्रैक्टिकल होके आप अपना फैसला लीजिएगा। और अभी कुछ नया करने का तो मत सोचिएगा मेरे हिसाब से। अगर आपको ठीक है प्रैक्टिकल होके सोचना भी ज़रूरी है। अगर आपको लगता है ये कैलकुलेटिव रिस्क है, इतना मैं कर लूँगा, इतना अगर मेरे को नुकसान हो भी जाता है तो नो प्रॉब्लम, अगर ऐसी स्थिति है तो आप करिए। अदरवाइज़ रिस्क वाली बात आती है तो वहाँ पे अभी मैं आपको मना करूँगा कि अभी आपको नहीं करना चाहिए, रुक जाइए, ये साढ़े साती पार होने दीजिए, ठीक है। ये सिम्टम्स अच्छे नहीं हैं, ऐसी स्थिति में आदमी को धन खर्च होता है। और बाकी गुरु का पर्वत बहुत अच्छा है, और गुरु पे भी अब ये देखो यहाँ पे एक हल्का सा दाग के जैसे बनना चालू कर रहा है, ठीक है। तो वैसे तो अभी ये बहुत ही नहीं के बराबर सा दाग है, अब इसको इस पे बारे में बात नहीं करना चाहिए वैसे, लेकिन मैं बता दूँ ये धन के लिए एक बार धोखा को बताता है, किसी न किसी अपने के कारण से धोखा खाना पड़ता है ऐसे समय में इंसान को, ठीक है। अब वो धोखा धन से रिलेटेड हो या फिर पारिवारिक हो, ये बोल नहीं सकते, लेकिन धोखा ऐसे लोग खाते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे स्थिति को देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि ये कुछ ऐसा डिसीजन ले लें किसी घर वालों के कहने के कारण, किसी अपने के कहने के कारण से उसके कारण धोखा खा जाए ऐसे। हालांकि अभी बहुत ही छोटा सा है, एकदम नहीं के बराबर डेवलप हुआ है, तो बोलना सही नहीं है, लेकिन फिर भी एक अंदेशा मैं बता दूं, अगर कुछ नया करना चाहते हैं किसी अपने रिश्तेदार या दोस्त यार के कहने से, तो अभी मत रुक रुक जाइए, फिर हो सकता है ये आपको उधर ले जा रहा हो, ठीक है, तो आप रुक जाइए। बाकी एक यहाँ रेखा बनी है, ये गृहस्थी में असंतोष की रेखा है, ये तो मैं बहुत बार बोलता हूँ लोगों को। तो ये एक रेखा ऐसी बनी है जो आपको गृहस्थ में प्रॉब्लम देगी। हालांकि देखो, एक भगवान कुछ ना कुछ चीज़ों में अच्छा भी करता है। आपका गुरु का पर्वत बहुत अच्छा और आपको ये भी बहुत अच्छा दिया। आप अपनी फैमिली से बहुत प्यार करते हैं, ये बताता है। आपका रोमांटिक लाइफ को बताता है, आप बहुत रोमांटिक हैं, साथ में अपने परिवार से इमोशनली बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं, और गुरु का पर्वत भी अच्छा होने के कारण से आ, ये सारी चीज़ों में बढ़ोतरी मिलती है। ऐसा इंसान बहुत कुछ लड़ाई झगड़ा हो भी गया, कुछ ऊपर नीचे हो भी गया, तो बहुत ज़्यादा ऐसे लोग इग्नोर करके चलते हैं, बढ़िया मिला के चलते हैं, घर परिवार को संभाल के मिला के चलने वाले लोग ऐसे लोग होते हैं। तो देखो, ये आपकी शक्ति भी है तो ये आपकी कमजोरी भी है। यहाँ पे माइंड लाइन भी जब आता हूँ तो मुझे लगता है ये आपकी कमजोरी भी है, ठीक है। फिर भी यानी कि कहने का मतलब आपको इतना कोई बहुत ज़्यादा आपको सेपरेशन या उस टाइप की घटना नहीं घटेगी, लेकिन ज़रूर है कि ये बताता है कि आप दो कारण से ऐसा हो सकते हो ना, या तो आप वाकई में बहुत दिल दिल फेंक इंसान हो, कोई चलो ठीक है अपना ही है, कोई बोल दिया क्या है, ऐसा सोचने वाले हो सकते हो, या फिर ऐसा हो सकता है आप उसको अपोज नहीं कर पाओ, समझ गए बात को, यानी कि पत्नी बहुत हावी पड़े आप पे और आप कंप्रोमाइज़ करके चलने लग जाओ, ये दोनों स्थिति को बताता है। और मुझे ऐसा लगता है कि आपकी ये स्थिति को देखकर आपकी पत्नी बहुत डोमिनेटिंग है, बहुत डोमिनेटिंग, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है। बहुत तेज तर्रार है आपकी पत्नी, आ, पूरा शासन राजा बन के, समझ गए, ऐसा स्थिति मुझे आपके हाथ पे दिखता है। खैर ठीक है। <clears throat> बाहरी मंगल पे बात करूँ तो मंगल और अंदरूनी मंगल दोनों आपका बहुत अच्छे कंडीशन में उभार लिया हुआ है, तो मेंटली भी आप काफ़ी स्ट्रांग हैं और फिजिकली भी आपका, मैंने पहले ही कहा है, इम्यूनिटी अच्छा रहेगा। अब हालांकि कुछ ज़्यादा देखो, शुक्र और मंगल, आपका शुक्र भी स्ट्रांग है और मंगल भी ऐसा। जब शुक्र और मंगल ऐसी स्थिति स्ट्रांग होती है ना तो ऐसा इंसान अपनी जब जवानी में होता है खास करके, तब अपशब्द ज़्यादा यूज करता है बातचीत में। अपशब्द बोलने का आदत है, और एक महफिल सजाने वाली आदत, दोस्ती यारी में ज़्यादा देर तक समय और पैसे का नुकसान करने वाली आदत, ऐसी आदतें जो थोड़ा गलत हरकत हरकतों की तरफ जाती है, ऐसी आदतों पे ऐसे लोग जवानी में बहुत पड़ते हैं, खास करके अर्ली जवानी की बात कर रहा हूँ उस समय। फिर जैसे जैसे जवानी का समय पार होता है, ये मेच्योर्ड होते जाते हैं, उनके अंदर मेच्योरिटी आती रहती है, लेकिन अभी भी इनको क्रोध, गुस्सा एकदम जुबान पे तुरंत आता है। और फिर उस क्रोध एग्रेशन आया नहीं कि ऐसे लोग अपशब्द बोलने की आदत ऐसे लोगों की बहुत लंबे समय तक रहती है, ठीक है, ये भी देखा जाता है। तो अब देखो, ये अच्छा चीज़ पॉजिटिव फैक्टर क्या रहता है, ऐसे लोगों को ज़मीन जायदाद से लाभ हो जाता है, भूमि भवन वाहन इस टाइप का जो सुख है, मंगल से रिलेटेड सुख है भूमि भवन का, वो इनको मिलता है। लेकिन ये हाई बीपी, ठीक है, अब इसका क्रोध एग्रेशन के कारण से ऐसे लोगों को बीपी से रिलेटेड चीज़ में थोड़ा सा सावधान होकर चलना चाहिए। ऐसे लोगों को जल्दी से जल्दी कम उम्र में ही बीपी की बीमारी देखी जाती है, तो थोड़ा इस सब में आप क्रोध पे नियंत्रण रखिए और एक्सरसाइज वगैरह कीजिए ताकि ये चीज़ आप कमज़ोर अपना सही कर सकें। और बाकी शुक्र बहुत अच्छा शुक्र है आपका, तो शुक्र और, और मंगल भी स्ट्रांग है। जब दोनों ऐसी स्थिति आती है तो ऐसा इंसान कामुक हो जाता है, ठीक है। अब ऐसे इंसान में अग्नि तत्व की प्रधानता अधिक हो जाती है, तो ऐसा इंसान जो है बहुत ज़्यादा सेक्सुअली जो है कामुक ऐसा होता है, तो गलत हरकतों पे भी फंसता है, ठीक है। गलत हरकतें मतलब अदर्स रिलेशंस के तरफ में भी इनका ध्यान जाने लगता है। तो थोड़ा चरित्र की दृष्टि से अगर बोलूँ तो अच्छा नहीं, क्योंकि ये तीन चीज़ का कॉम्बिनेशन आपके साथ हो रहा है, शुक्र चंद्रमा बराबर और वैसे ही बराबर मंगल, ठीक है। तो शुक्र चंद्र की, शुक्र मंगल की युति आपको एनर्जेटिक कर रही है और मन में भी इसका संचार कर रही है, ठीक है। तो ये आपकी कामुकता के तरफ में इशारा है, आपको आपका चरित्र के तरफ में फोकस होना चाहिए, नहीं तो आपको नुकसान होगा, ठीक है। अब दूसरा चीज़ शुक्र चंद्र की युति पे आके बात करें तो देखो, शुक्र चंद्र की युति है, शुक्र चंद्र की युति इंसान के अंदर में जब भी कभी आएगी, ये आदमी को गैस्ट्रिक का प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट देती है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट ऐसा इंसान गैस्ट्रिक के कारण से परेशान होता है, गैस से रिलेटेड बीमारी होती है। और ऐसे लोगों को जल से संबंधित बीमारी, यानी कि जैसे कि हो गया ना पेचिस वेचिस वगैरह हो गया, पेट तुरंत कुछ हुआ, सेंसिटिव पेट होता है, कुछ हुआ कि पेट से रिलेटेड पेचिस वगैरह की प्रॉब्लम भी है, ये सब होता है ना, उस टाइप की बीमारी ज़्यादा होगी, गैस से रिलेटेड प्रॉब्लम, ये सब भी देखा जाता है। और ये रेखा आपके ऑलमोस्ट बनते हुए दिखाई देती है। ये अच्छी रेखा नहीं है, ठीक है। ये आपको बिल्कुल आपको फॉरेन से रिलेटेड चीज़ में धन की प्राप्ति करा देगी, फॉरेन से रिलेटेड धन अच्छा कमा देगी। हो सकता है आप फॉरेन जाके धन कमा ले या वहाँ से इनडायरेक्टली या डायरेक्टली कैसा भी कनेक्शन भिड़ा के आप पैसा कमा ले। लेकिन ये चीज़ चूँकि ये रेखा मुझे दिखी है और ये रेखा का होना अच्छा नहीं मानता हूँ मैं। जब भी ऐसी रेखा देखने को मिलती है ऐसे लोगों को, वैसे ये मे भी आप इस बात को एकदम मत लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मैं कब मेरी कोशिश रहती है कि मैं जो भी रेखा देखूँ उस पर खुल के बात करूँ और मैं बिल्कुल झिझकता नहीं हूँ। हो सकता है मैं गलत हो जाऊँ, क्योंकि एक रेखा के बहुत मायने होते हैं। हो सकता है आपको ये केवल फॉरेन का टूर कराई होगी या फॉरेन से इनकम कराई होगी, है ना। लेकिन ये रेखा अगर जब कभी ऐसे घूम फिर के ट्रैवल करते हुए चलती है ना, तो इसका अपना दुष्प्रभाव भी देती है। ये अपना दुष्प्रभाव क्या देती है? शुक्र और चंद्र की युति ऐसे इंसान को अपने ही किसी क्लोज रिलेटिव के साथ में सेक्सुअली अटैच कर देता है, ठीक है। ये व्यभिचार को भी दिखाता है, ऐसा भी स्थिति ये जनरेट करता है। हालांकि ये हाँ, अब आपके साथ में गहरा है कि नहीं है वो नहीं बोल सकते, क्योंकि शुक्र पे ये लाइन बहुत कमज़ोर है, चंद्रमा पे तेज है, हैं। तो ऐसी भी स्थिति आती है कि अपने किसी रिलेटिव को आप मन में उसके खिलाफ मलिन विचार लेके चलें, उसके खिलाफ सेक्सुअली विचार आपकी तेज हो जाए और आप अप्रोच ना कर पाएँ, ऐसा भी बोल सकते हो। लेकिन इस टाइप की स्थिति जनरली ऐसे लोगों के जीवन में एक ना एक बार ये इन ये खुद नहीं चाहते, ऐसा इनके साथ स्थिति बन जाती है, ठीक है। आके वो टकरा के फिर वो स्थिति ऑटोमेटिक नॉर्मलाइज हो जाती है। ऐसा एक ना एक बार जीवन में ऐसे लोगों के साथ फेज में आता है। और ख़ास करके साली भाभी इस टाइप की जो चीज़ें हैं उसमें ज़्यादा ये अटैक करने की कोशिश करता है। तो ऐसा कुछ भी हो सकता है, मैं बोल नहीं सकता, ठीक है। लेकिन ये रिलेटिव के साथ में मलिनता को भी ये शो करती है, इसलिए मैं बता दिया। बाकी धन की बात करें तो आपको फॉरेन से धन भी देती है, ठीक। बाकी देखो चंद्रमा पे बात कर लिया, शुक्र पे बात कर लिया, राहु की बात करें तो राहु भी आपका ठीक है, कुछ कट ज़्यादा परेशान किया है आपको, तो राहु आपका सम है, मैं बहुत अच्छा भी नहीं बोलूँगा, बहुत ख़राब नहीं, पर्वत अच्छा है लेकिन उसमें रेखाएं बहुत काटी हुई है, तो राहु का मिला जुला परिणाम आपको मिलेगा। अब आपको करना क्या चाहिए, अभी खास करके जो पीरियड आपकी ये जो पीरियड है साढ़े साती वाली, इसमें आपको क्या करना चाहिए, राहु को देखते हुए मैं बोल रहा हूँ आपको ना। आप क्या करो, सबसे पहले काम तो आप हनुमान जी की शरण पकड़ लो और आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप हनुमान जी की शरणागत हो जाओ और साथ में भोलेनाथ की डेली आप अभिषेक करना चालू कर दो। डेली घर में शिवलिंग रहता ही है, तो उससे अभिषेक करो, जलाभिषेक करो और पत्ते पे जो बेलपत्र होता है अगर मिले तो अच्छा है, बेलपत्र पे आप चंदन से, यानी बेलपत्र में तीन पत्ते होते हैं, तीनों पत्ते में राम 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 लिखिए चंदन से, अपने हाथ से, और फिर उसको आप तीनों पत्ते को तोड़ना नहीं है, तीन पत्ते का एक बेलपत्र होगा, उसको आपको चढ़ाना है। ऐसा आप हर, अगर हर दिन नहीं कर सकते तो हर सोमवार को कीजिए। और हनुमान जी की सेवा तो आप डेली कीजिए, हनुमान जी की भक्ति आप लग जाइए, आपको बहुत लाभ होगा और वही है जो आपको उद्धार करेंगे, नहीं तो दिक्कत में आप आएँगे, ठीक है। अब देखो मैं बात करता हूँ आपकी कुछ प्रमुख घटनाओं पे। तो कुछ ऐसी भी घटनाएँ हैं आपके साथ में और जो हाथ में है, जिसमें आने वाले समय में कुछ अच्छा और बुरा दोनों चीज़ दिखाई देता है। तो मैं वन बाय वन सब पे बात करता हूँ। देखिए, सबसे पहले अगर अब बात करता हूँ मैं आपके जीवन रेखा पे, तो जीवन रेखा का स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ तक देखो और मस्तिष्क रेखा भी इसी के साथ गुथा के यहाँ से फिर अलग हो रहा है। तो ये लगभग आपका उम्र रहा होगा ना, आ, समझो कि मोटा मोटी मिला के 24 के आसपास के एज से आप जीवन में अपने आप, अपने सेल्फ बुद्धि का इस्तेमाल कर पाए, यानी कि आपका जो स्वतः विकास जो होता है ना, आदमी अपनी बुद्धि से काम करता है, सेल्फ डिपेंडेंट कहा जाए, वो आदमी 24 साल के बाद हुआ। उससे पहले पारिवारिक जवाबदारियाँ, कैसे भी इसको माहौल ऐसे लोगों को रहता है कि पारिवारिक रूप से इन लोग जुड़े रहते हैं, उनके कारण से अपनी कुशलता, कौशल का पूरा यूज नहीं कर पाते, उनका जवाबदारी के कारण हो चाहे उनका बंदिश हो, जो भी हो, पारिवारिक वजह के कारण से इन लोग प्रोग्रेस नहीं कर पाते। और आज मुझे आपके हाथ में ऐसा लगता है ना, आपका अंगूठा को देखते हुए, ये सिचुएशन देखते हुए, इसीलिए मैंने कहा कि ऐसे लोगों को कम उम्र में जवाबदारियाँ आ जाती हैं, ऐसी भी स्थिति हो सकती है। उसके बाद 24 के बाद में फिर आपकी स्थिति, आप स्वयं से विकास करना चालू किया, यानी भाग्योदय आपका 24 में हुआ, ये मान के चलो आप, ठीक। अब उसके बाद में हम बात करते हैं आपका, देखो अब यहाँ पे आप देखोगे यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, एक अलग रेखा थी, देखो आप, और यहाँ पे देखो एक टूट है, जीवन रेखा में एक टूट है यहाँ पे, फिर यहाँ से जीवन रेखा ऐसी चली है। जब कभी भी ऐसा टूट जीवन में रहता है ना, तो अब ये इसको मैं बोलूँगा तो ज़रूर जीवन में कुछ परिवर्तन को दिखाता है, लेकिन ये परिवर्तन निगेटिव परिवर्तन, मतलब जीवन में कोई तकलीफ आया होगा आपको, वहाँ पे आपको गिराया होगा इसने ज़रूर, वो साल आपके लिए बहुत ख़राब गया होगा। जैसे कि आप इसको देखोगे, देखो 25 की उम्र में आपको एक प्रॉब्लम आया, ठीक, 25 की उम्र में एक राहु रेखा ने काटा, ये प्रॉब्लम दिया आपको। 26 में कुछ जीवन में परिवर्तन, जो टूटा है ना वो 26 का एज है मान लो आपका, ठीक है, तो 26-27 के एज में कुछ जीवन में एक परिवर्तन आया होगा, जो परिवर्तन से आपको नुकसान भी हुआ होगा, ऑलमोस्ट प्रॉफिट तो हुआ, लेकिन मैं नहीं बोलता कि केवल नुकसान हुआ, दोनों चीज़ ही घटना, लेकिन फिर भी अच्छा पीरियड नहीं बोलूँगा मैं इसको, स्ट्रगलिंग पीरियड ही बोलूँगा मैं उसको, ठीक है, 26 में। अब आप देखोगे 28 के आसपास में इनकी एक शादी हुई, ये, ये देखो 28 के एज में इन्होंने विवाह किया, इनकी शादी हुई।
अब आते हैं आगे। अब बत्तीस यानी कि अट्ठाईस के बाद में अगर मैं बात करूँ, उनतीस, तीस, इकतीस, अब ये इकतीस बत्तीस के उम्र के बीच में अब इनके साथ एक घटना घटी। अब ये घटना क्या घटी, ये कभी भी जाके इसी माइंड लाइन पे रुके तो ये अटैचमेंट कराती है, लेकिन ये आगे बढ़ के जब सूर्य को काटे तो यहाँ पे कुछ नाम खराब होने वाली संभावना, ऐसी कोई घटना घटी हो जिससे इनके जीवन में, इनके मान सम्मान में एक आँच आई हो, या ऐसा कोई इंसल्टिंग मोमेंट लाइफ में ऐसा कुछ घटा हो, ये इस पे भी सूचना देता है। ठीक है, ऐसा कोई घटना इकतीस बत्तीस के आसपास में। उसके बाद में देखो चौंतीस के आसपास में, अब फिर से यहाँ से अब ये जो रेखा आ रही है ये एकदम जड़ से आ रही है ऐसी। जब कभी ऐसा देखने को मिलता है तो ये बताता है कि ये, इसीलिए मैंने बोला था आपको ससुराल से या पत्नी से। अब ऐसे समय में आपको ससुराल से या पत्नी से ज़बरदस्त कुछ टेंशन यहाँ पे मिला होगा चौंतीस के आसपास में आपको, ठीक है, कुछ बहुत बड़ा, क्योंकि ये बहुत बड़ी राहु रेखा है आपके हाथ के हिसाब से, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे तो छत्तीस में एक राहु रेखा ने काटा, छत्तीसवां साल भी आपको प्रॉब्लमेटिक रहा, ठीक है। आ, उससे पहले मैंने बात नहीं किया, अब मैं बात भी ये भी करते चलूँ। देखो अट्ठाईस के बाद ये आप अगर यहाँ पे गौर करें, मैं इसको भाग्य रेखा में छेड़ने वाला था, खैर बताते चलूँ। ये आपकी विवाह की रेखा हो गई, बताया। उसके बाद एक प्रोग्रेस, जैसे ही विवाह आपका हुआ आपको प्रोग्रेस मिलना चालू हुआ, ये आपकी स्थिति यहाँ पे दिखती है, ठीक है। तो विवाह के बाद में धन की स्थिति आपकी सुदृढ़ होती हुई सी दिख रही है यहाँ पे। अब उसके बाद में छत्तीस के बाद में अगर हम बात करते हैं तो उनतालीसवां साल में अब ये यहाँ पे कुछ चीज़ें अलग ही शो होती है। जैसे कि आप एक रेखा देखो, यहाँ से निकल के एक पतली सी रेखा सीधा ट्रेवल करते हुए एक मंगल से दूसरे मंगल को जोड़ रही है। ऐसा जुड़ाव ये अब अगर ये रेखा क्लियर है, मुझे ऐसा लगता है क्लियर तो है, ठीक है, ये रेखा यहाँ से ऐसा ट्रेवल करते हुए जा रही है, एक सीधी रेखा एक दूसरे से मिलाती हुई दिख रही है मेरे को फोटो में, जैसा देख पा रहा हूँ मैं। अगर ऐसा है तो ये थर्टी नाइन, थर्टी एट के, थर्टी एट, थर्टी नाइन के एज के आसपास में ना ये एक्सीडेंट का कारक बनती है। मंगल से मंगल का कनेक्शन दो चीज़ें कराती हैं, या तो लीगल मैटर पे फंसा देती हैं, ठीक है, कानून संबंधी मामले उसमें फंसा देती है, या फिर दूसरा एक्सीडेंट कराती है।
कुछ अचानक घटना, घटने वाली घटना ये कराती है, ठीक है। ऐसा कुछ घटना के तरफ में भी ये इशारा देता है मंगल से मंगल का कनेक्शन। बाकी फिर अगर हम आगे बढ़ें तो बीच बीच में प्रोग्रेस लाइनें भी हैं, ऐसा नहीं है कि जीवन में प्रोग्रेस नहीं मिल रहा है, प्रोग्रेस आपकी बहुत अच्छी है। ये लाइन का होना ही अपने जीवन में ये राजयोग है। जब भी ऐसी लाइन देखने को मिलती है, इंसान जीवन में प्रोग्रेस ज़रूर करता है, एक अच्छे पोजीशन पे जाता है। लेकिन मैं कुछ मेजर जो आपके नेगेटिव पॉइंट है ना, वो वो वाली पॉइंट को मैं बताते जा रहा हूँ। तो उसके बाद आप चालीस इकतालीस के एज में भी आप जाके देखोगे ना, ये एक राहु रेखा मोटी वाली, वहाँ पे भी आपको एक परेशानी आई होगी। आप बयालीस के हैं तो ये उम्र तो याद ही होगा अभी। उसके बाद में ये पीरियड, ये बहुत अच्छा पीरियड, देखो ये पीरियड आपको, ये क्योंकि प्रोग्रेस लाइन बहुत स्ट्रांग प्रोग्रेस लाइन है, तो ये आपको सैंतालीस अड़तालीस का जो एज आएगा ना आपका, वहाँ पे आपको बहुत अच्छा प्रो, एक प्रोग्रेस मिलेगा। सैंतालीस अड़तालीस के एज में बहुत अच्छा प्रोग्रेस है। उसके बाद आप देखोगे एक फिर से बड़ी राहु रेखा काट रही है यहाँ पे, ठीक है। एक मिनट, ये राहु रेखा शायद नहीं है, ये यहाँ से आके मिट गई है रेखा, यहाँ से ये दूसरी रेखा है, ठीक, ओके, ये राहु रेखा नहीं है, करेक्ट कर लीजिएगा। ये आपको ट्रैवल कराएगी, चंद्रमा पे जारी हो सकता है, ये विदेश यात्रा की तरफ में आपको लेके जाए बावन के एज में, ये या फिर विदेश यात्रा नहीं जाएंगे तो ये बहुत दूर की यात्रा आपको कराएगी, बहुत दूर की यात्रा कराएगी फिफ्टी टू फिफ्टी वन के एज में, ठीक है। और फिर यहाँ से एक ट्रायंगल का फॉर्मेशन भी हो रहा है, तो ये फिफ्टी टू से लेके आपका फिफ्टी नाइन का पीरियड बहुत शानदार पीरियड आपका रहेगा। भूमि भवन वाहन के दृष्टिकोण से ये पीरियड आपका बहुत ही अच्छा जाएगा, ठीक है। ये कुछ बड़ा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आप करेंगे पक्का, कुछ बड़ा गेन करेंगे यहाँ पे आप। उसके बाद में आपका अगर देखा जाए, यहाँ से फिर आपकी ये जीवन रेखा फैल गई है, आप देखेंगे अगर तो यहाँ से ही फैल रही है फिफ्टी टू के आसपास से ही। तो फिफ्टी टू से फिफ्टी नाइन तक फिर भी स्थिति उतनी ज़्यादा नहीं, लेकिन फिफ्टी नाइन के बाद से जो है ना, फिफ्टी सेवन फिफ्टी एट के बाद से आपके हेल्थ की इश्यूज आपको बहुत लंबे समय के लिए घेर रही है, लगभग सिक्सटी फाइव के आसपास तक। तो यहाँ पे थोड़ा दवाई पानी ज़्यादा करना पड़ेगा आपको हेल्थ के लिए। मैंने पहले ही आपको बुढ़ापे के लिए थोड़ा सतर्क किया है। तो धन की स्थिति यानी बुढ़ापे के लिए आप अपना एक सेपरेट फंड रखिए, वो आपके लिए ज़्यादा सही होगा। धन की स्थिति सुदृढ़ रखिए, क्योंकि खर्च कराएगा अभी बुढ़ापे में आपको हंड्रेड परसेंट। स्वास्थ्य से रिलेटेड परेशानी आपको आएगी, ये आप मान के चल लेना, ठीक है। तो उस लेवल में आप अपने धन का संचय करके रखिए। और चूँकि संतान से आपको कष्ट का भी सूचना है यहाँ पे, तो भी इस रिस्पेक्ट में भी मैं बोलूँ तो आप अपने लिए फंड सुनिश्चित करके रखिए, क्योंकि संतान से हो सकता है आपको जीवन में सहयोग मिलने तो वो बहुत कम मिले, ठीक है। मैं ऐसा नहीं बोलता कि नहीं मिलेगा, आपके संस्कार भी मायने करते हैं, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लगता है आपके हाथ को देखते हुए कि आपको खुद में बली होना चाहिए, भले स्थिति आए चाहे ना आए, ठीक है, अपने को तैयारी रखनी चाहिए।
तो ये था आपके हाथ का कुछ डिटेल्स मेजर जो मुझे लगा। और रही बात आपकी विशेष जो प्रश्न है साढ़े साती को लेके, तो देखिए मैंने आपका राइट हैंड अभी रीड किया। राइट हैंड में मैंने जो मुझे मेजर पॉइंट लगा ना वो मैंने बताया। अब आपका जो मेन क्वेश्चन है वो आपके लेफ्ट हैंड में छुपा है। जब मैं लेफ्ट हैंड में जाके देखा तो मुझे दिखा ये, जिससे कि मैं कंफर्म हो पाया कि ये साढ़े साती आपको तकलीफ देगी। हालांकि उस हैंड में आपको भाग्य रेखा में ऐसी जा रही है वो दिखाई दे रही थी, लेकिन इस हैंड में आप आते हैं, देखिए अभी आपका एज आता है, मैं डायरेक्ट आपके एज पे आता हूँ। कुछ इसमें जो मेजर पॉइंट है वो मैं बताते चलूँ। इसमें भी ये चीज़ अच्छा दिखा, ठीक है, भाग्य रेखा से सूर्य रेखा का उदय दिखा, ये बहुत अच्छा पॉइंट मुझे दिखा, ठीक है ना। और एक ऐसा भी रेखा मुझे दिखा शुक्र से बुध का, तो इस पे भी मैं अभी बात करूँगा। इसको ही देख के मैंने कहा है आपको कि आपको ससुराल से प्रॉब्लम आएगा, या ससुराल का आपके निजी जीवन में ससुराल का इंटरफेरेंस आपको आएगा, ऐसा मैंने कहा है। इसी को देखते हुए ससुराल से या पत्नी ससुराल के तरफ अपने मायके की तरफ ज़्यादा अटैच हो, उससे आपको प्रॉब्लम है, ऐसा कुछ भी, ठीक है, ये उसके तरफ में दिखाता है। ये इस टाइप की ट्रैवलिंग करते हुए सूर्य बुध का कनेक्शन अच्छा नहीं है, लेकिन यही रेखा आपको दूसरे एंगल में बहुत प्रॉफिट दे रही है। शुक्र और बुध का कनेक्शन देने वाली अगर कोई लाइन रेखा चले तो ऐसे लोगों को लुब्रिकेंट का बिजनेस में बहुत लाभ होता है, इनको विशेष रूप से सूट करता है। तो लुब्रिकेंट्स का आप बिजनेस अगर करते हैं तो ये आपके लिए बहुत सूटेबल रहेगा, ठीक है। लेकिन आपके वैवाहिक जीवन या आपकी पारिवारिक जीवन के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम देगी। बस ये दोनों का अजीब का कॉम्बिनेशन है, एक सुख है तो एक दुख है, ठीक है। दूसरा चीज़ हम बात करते हैं, देखो अब मैं जो मेन पॉइंट पे आता हूँ आपका, ये यहाँ से अगर वर्टिकल रेखा गिराओगे ये ऐसा, ये आता है आपका एज 42 का एज, ठीक है। अब आप देखो 42 के बाद से कहने का मतलब ये देखो यहाँ से ऐसी माइंड लाइन आपकी थोड़ी सी यहाँ से ऐसे आ रही थी, फिर यहाँ से ऐसे आ रही, यहाँ पे हिली है, इतने दूर में माइंड लाइन आपकी हिल के चल रही है। देखो आप, ये देखो आप, एक गड्ढा सा यहाँ पे बना के चल रही है ऐसा। और ये पीरियड होता है फोर्टी थ्री, फोर्टी टू से पकड़ लो, चलो 42 से ये 48, 49 तक जाएगा ये, ठीक है। ये पीरियड आपको टेंशन देगा और माइंड लाइन का हिलना बहुत टेंशन देता है, थोड़ा बहुत नहीं, बहुत टेंशन देता है। तो ये जो पीरियड है ना आपको बड़ा सेंसिटिव निकलेगा। यहाँ पे आपको नई चीज़ें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ऐसे समय में आदमी रॉन्ग डिसीजन लेने लगता है, ये आदमी को टेंशन देता है इस पीरियड में, ठीक है। तो इसी को देख के मैं ये कह सकता हूँ कि आपका साढ़ा साढ़े साती जो है थोड़ा सा आपको प्रॉब्लमेटिक रहेगा। आपको हनुमान जी की शरण में रहना चाहिए और प्रॉपर तरीके से विधिवत हनुमान जी को आप सुबह शाम सुमिरन कीजिए और जो मैंने कहा रुद्राभिषेक जो बताया है चंदन पे लिख के, वो कब करिए, आपके लिए बहुत ज़रूरी है ये, ठीक है ना? नहीं तो ये प्रॉब्लम आपको बहुत लंबा देगा। सात साल का पीरियड बहुत लंबा पीरियड होता है। दूसरा चीज़ आप देखते हैं, ये देखो रेखा जाके माइंड लाइन पर रुकी, फिर यहाँ से ट्रैवल करते बुद्ध पे गई, ठीक है। तो ये चौंतीस के उम्र के आसपास में कोई बड़ी परेशानी को बताती है, जो मैं उस हाथ में देख पाया था। तो मैंने आपको वार्न किया था चौंतीस और बत्तीस, ठीक है, ये भी आपके साथ में रहेगा। तो कुछ चीज़ें हैं जो सही नहीं हैं, तो मैं दो तीन चीज़ें ही आपको बहुत अच्छे से सलाह दूँगा। देखो यहाँ पे यव चिन्ह बना हुआ है, उस हाथ में भी आपका यव चिन्ह कंप्लीट है यहाँ पे, तो आपको दूरदर्शिता अच्छी है, सेंस अच्छा हो जाता है, आने वाले समय का अंदाज़ा हो जाता है, अच्छे प्लानर तो आप हो ही, तो ये अच्छा है। और साथ में देखो आप इसके ऊपर में एक पलक भी दिया है, आँख है और पलक है, तो इस टाइप का कॉम्बिनेशन है ना, धन की दृष्टि से बहुत अच्छा। धन तो आप नो डाउट अच्छा कमाओगे, ये भी मैं बोलूँगा आप जितना डिज़र्व करते थे उतना आप कमा भी नहीं पाए। अगर आप ताम झाम में नहीं रहते ना तो आप और ज़्यादा कमाते हैं, ये भी मैं बोलूँगा। लेकिन धन के फिर भी धन की स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी, बहुत अच्छी धन की स्थिति आपकी अभी भी है और आगे भी रहेगी, इसमें नो डाउट है। लेकिन पूरा एनर्जी आप यूज कीजिए। आप इस शुक्र और मंगल और चंद्र का जो फेरा चल रहा है ना, यानी कि आप जिस हिसाब से एज है, अब तो खैर एज के हिसाब से आप आदमी वैसे मेच्योर हो जाता है, लेकिन फिर भी ऐसे लोग जो है ना थोड़े से आप अपना आपको थोड़ा संभालिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभ होगा, ठीक है। और और क्या मैं बताऊँ आपके बारे में, ऑलमोस्ट मैंने सारा जगह टच कर लिया है, धन की स्थिति स्थिति सब देख ली है। बिजनेस के लिए अभी आप जैसे मेरे से कुछ पूछना चाह रहे होंगे कि मैं पर्टिकुलर इस चीज़ का आगे बढ़ूँ कि नहीं बढ़ूँ, तो मैंने उसका भी एक लाइन पे जवाब दे दिया है। आपकी लेफ्ट हैंड पे माइंड लाइन पे दिक्कत है तो अभी अभी नहीं करना चाहिए आपको, आगे जाके आपको ध्यान देना चाहिए। बाकी सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं। आप जैसे जैसे मैं देख पा रहा हूँ थर्टीन ईयर सॉरी ये जो पीरियड आप निकालेंगे फोर्टी सेवन फोर्टी एट के बाद में, उसके बाद आप देखेंगे ना फोर्टी सेवन से फोर्टी एट की पीरियड के बाद में, जैसे मैंने आपको बताया ना फोर्टी सेवन के एज में आपको सूटअप है, तो साढ़े सात ही ऐसा नहीं है कि पूरा साढ़े सात साल आदमी को परेशान करता है, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। तो आप देखो फोर्टी सेवन के एज से प्रोग्रेस दिख रहा है, इसका मतलब फोर्टी सेवन के एज तक ही आपको दिक्कत है मेरे हिसाब से। तो बयालीस से सैंतालीस मतलब पाँच साल, पाँच साल ही अपने को संभाल के चलना है, बाकी तो फिर फोर्टी सेवन से अपने को प्रोग्रेस दिख ही रही है। तो फोर्टी सेवन के बाद से आपका जो भी प्लानिंग है चार पाँच साल के लिए होल्ड कर लिए, उसके बाद में चलिए, बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद आप देखेंगे आपको प्रोग्रेस लाइन भी अच्छी दिख रही है। आप देखो यहाँ पे देखो एक, एक सेकंड, अभी बयालीस के एज में भी आपको एक प्रोग्रेस मिला, फोर्टी टू के एज में भी आपको एक प्रोग्रेस अच्छा मिला होगा, ये भी आपको यहाँ से देखने को मिल रहा है। अभी रिसेंट में कुछ अच्छा प्रोग्रेस कुछ आपने किया है।
कुछ मान सम्मान में इजाफा, ऐसा समझ लो। अब एक बहुत अच्छा चीज़ आपके में ट्रायंगल भी बन रहा है माइंड लाइन पे। माइंड लाइन पे जब ट्रायंगल बनता है ना तो आदमी को ये प्रसिद्धि दिलाता है। ये मैंने कहा ना यस साइन, यस साइन आपको यहाँ पे, इसीलिए मैंने इस सारी बातों को यहीं पे ही छेड़ दिया। हालांकि दोनों अलग अलग चीज़ें हैं और दोनों अपना अपना मायने होता है। जैसे इस एज में किसी एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय के हाथ में मिलेगा तो उसको पुरस्कार मिलता है, हैं तो ऐसा कुछ सामाजिक रूप से एक कोई पुरस्कृत हुए होंगे आप, कोई पुरस्कार मिला हो, कोई अवार्ड मिला हो आपको, ऐसा हो सकता है उसी समय में। ये कौन सा समय आता है बोलोगे तो ये समय आपका वही लगभग छत्तीस सैंतीस के आसपास के एज में आता है। उस समय कुछ पुरस्कार अच्छा कुछ या फिर ओहदा गेन कर लिया हो, लोगों लोगों की नज़र में एक स्टेबली एक स्टेबिलिटी और स्टेटस गेन कर लिया हो आप, उसको भी ये बताता है ना। तो ऐसे समय में आदमी सम्मानित फील करने लगता है, ऐसा आप बोल सकते हो। दूसरा चीज़ आपका और क्या बताएं, बाकी सारी चीज़ें तो ओके हैं, इसमें आप कुछ बोलने लायक बचा नहीं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि कुछ और पूछना चाहिए आप पूछ लीजिएगा, मैं उसमें ज़रूर बात करूँगा, ठीक है। धन्यवाद।